अगर आप इस तरीके से भिंडी की सब्ज़ी बनाते हैं तो ये सब्ज़ी बहुत जल्दी बनती है और बहुत ही ज़्यादा चटपटी बनती है। तो चलिए इसको बनाते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने आधा किलो भिंडी लिया है। इसको अच्छे से धो के मैंने पोंछ लिया है, पानी बिल्कुल भी नहीं है। उसके बाद इसको आधे आधे इंच की लंबाई में काट लेंगे। तो सारे भिंडी को मैंने काट लिया है। अब भिंडी में ही कुछ मसाले डालेंगे। तो एक चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच पाव भाजी मसाला और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। दो मीडियम साइज़ के प्याज को मैंने बारीक काट के डाला है और इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आधा टीस्पून इसमें डालेंगे गरम मसाला। तो एक चम्मच आप पाव भाजी मसाला ज़रूर डालें, इससे ये सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। फिर मैंने इसमें दो चम्मच सरसों का तेल डाला है और अच्छे से मिक्स कर देंगे। सरसों तेल डालने से ये सब्ज़ी जो है चिपचिपी नहीं बनती है। गैस पे मैंने कढ़ाई रखी है, इसमें मैंने दो से तीन चम्मच तेल डाला है, आधा चम्मच जीरा डाला है, दो पिंच हींग डाला है और सारे भिंडी को इसमें डाल के मीडियम फ्लेम पे इसको पका लेंगे। जब भिंडी आधा से ज़्यादा पक जाए तब इसमें नमक डालेंगे। पहले नमक नहीं डालें, नहीं तो इसमें से पानी रिलीज होने लगता है। तो भिंडी आधा से ज़्यादा पक गई है तो मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दी हूँ और अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। और जब भिंडी पूरी तरीके से पक जाए तब इसमें आधा टीस्पून आमचूर पाउडर डाल देंगे और केवल एक मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसको भून लेंगे। एक मिनट से ज़्यादा नहीं भूनेंगे। और देखिए ये बहुत ही चटपटी मज़ेदार सी ये भिंडी की सब्ज़ी बनके तैयार है। इस सब्ज़ी को आप रोटी, पूड़ी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। और यकीन मानिए 12 से 15 मिनट में ये सब्ज़ी बन जाती है। बहुत ज़्यादा तैयारी भी नहीं करनी पड़ती है इसको बनाने के लिए। और यहाँ पे देखिए मैंने इसको सर्व कर लिया है। एक एक भिंडी जो है बिल्कुल अलग-अलग है और खाने में ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती है। तो आप भी इस इजी सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये रेसिपी आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इसको मैंने थोड़ा सा खीरे के सलाद, मिर्च का भरवा अचार और गर्मा-गर्म पराठे के साथ सर्व किया है। आप इसको गर्मा-गर्म कचौड़ी या फिर पूड़ी के साथ भी खा सकते हैं, सफ़र में भी बना के ले जा सकते हैं। बहुत जल्दी बनती है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इस इजी सी रेसिपी को आप भी ज़रूर ट्राई करें, ये रेसिपी आपको भी बहुत पसंद आएगा।